Welcome back to my YouTube channel. आज हम पढ़ेंगे Unit 4 का chapter Mittu and the yellow mango. ये एक स्टोरी है एक तोते के बारे में जिसका नाम है Mittu. आइए स्टार्ट करते हैं। Mittu was a parrot, a green parrot with a red beak. One day Mittu was flying. He loved to fly. He looked down. He saw a big yellow mango on a tree. Mittu एक तोता था, एक हरे रंग का तोता जिसकी लाल रंग की चोंच थी। एक दिन Mittu उड़ रहा था और जब वो उड़ रहा था तब वो नीचे देखता है एक पेड़ पर उसको एक मैंगो दिखाई देता है। Mittu like mangoes. I want to eat that yellow mango, he said. He flew down to the tree. Mittu को मैंगो बहुत पसंद था और वह उस मैंगो को खाना चाहता था, इसलिए वो उस पेड़ की तरफ उड़ गया। Caw caw, go away, this is my tree, said a voice. Mittu looked up. He saw a big black crow. Caw caw, go go, the crow shouted. He had a very loud voice. Mittu was afraid of the crow. He flew away. जब Mittu उस पेड़ की तरफ गया तो उसको एक आवाज़ आई कि तुम इस पेड़ से चले जाओ, ये मेरा पेड़ है। और जब वो ये आवाज़ सुनता है तो उसके बाद वो देख ऊपर सर करके देखता है तो वहाँ पर एक कौवा बैठा हुआ था और कौवा उसको तेज़ आवाज़ में बोल रहा था कि तुम यहाँ से चले जाओ। कौवे की तेज़ आवाज़ को सुनकर Mittu डर जाता है और वहाँ से उड़ जाता है। Mittu saw a red balloon. It was under a tree. He had an idea. He picked up the red balloon. He was careful not to burst it. He flew to the mango tree. The crow was sitting on the tree. Mittu went behind the tree. Mittu ने पेड़ के नीचे एक लाल बैलून को देखा और उस बैलून को देखकर उसको एक आइडिया आया। उसके बाद उसने उस बैलून को सावधानी से पकड़ लिया। उसने इतना सा-, उसको पकड़ते समय इस बात की सावधानी रखी कि कहीं बैलून फट ना जाए।
और उसके बाद वो पेड़ की तरफ चला गया। जब वो पेड़ की तरफ गया तो उसने देखा कि पेड़ पर तो कौवा बैठा हुआ है। कौवे को देखकर Mittu जो है वो पेड़ के पीछे की तरफ चला जाता है। He picked the balloon with his red beak. Pop! The balloon burst. It made a loud noise. अब जब Mittu उस बैलून को लेकर पेड़ के पीछे की तरफ से जाता है तो कौवे के पीछे जाकर उस बैलून को अपनी चोंच मारकर फोड़ देता है और बैलून फट जाता है। आवाज़ आती है पॉप, और ये आवाज़ बहुत तेज़ होती है। Caw, said the crow, and he fell off the tree. आवाज़ इतनी तेज़ होती है कि कौवा डर के नीचे गिर जाता है और बोलता है काव काव काव, a big gun is after me, said the crow. He flew away. He never come back to the tree. और कौवा बोलता है कि मेरे पीछे एक बहुत बड़ी बंदूक है, इसलिए वो वहाँ से उड़ जाता है और कभी वापस नहीं आता। Mittu came to the tree. He ate the big yellow mango. Yummy, yummy. What a nice mango, he said. He was very happy. Clever Mittu. और जब कौवा उड़ जाता है तो Mittu उस पेड़ की तरफ जाता है और उस येलो मैंगो को खाने लगता है। वो उसको इतना अच्छा लगता है कि वो बोलता है यम्मी यम्मी, कितना अच्छा मैंगो है ये, और वो बहुत खुश हो जाता है। मैंगो को पाने के लिए उसने जिस ट्रिक, जिस प्रकार से ट्रिक का यूज़ किया, इसी वजह से इस Mittu को क्लेवर Mittu बोला गया है। हमारा एक्सप्लेनेशन पार्ट यहीं ख़त्म होता है। Thank you.